Hello friends, welcome to study with king production YouTube channel. दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए, खास करके Railway GROUP D और अन्य किसी भी वन डे एग्जाम जिसमें भी साइंस पूछा जाता है, उसके लिए जो है ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में जो है हम लोग Speedy साइंस रिवाइज और सेल्फ के वॉल्यूम टू को पढ़ने वाले हैं और यह जो है इस सीरीज़ का 21 पार्ट है। इससे पहले हम लोगों ने जो है 20 पार्ट तक कवर कर लिया था, अब जो है हम लोग 21 से जो है कंटिन्यू कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस सीरीज़ को। तो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले टाइम टू टाइम आपके मोबाइल तक ऑटोमेटिक आपको मिलता रहे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको किसी बुक का पीडीएफ लेना है तो नीचे जो लिंक दिया हुआ रहता है डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पर जाकर के क्लिक करेंगे तो वो सारे बुक आपको सबसे लोएस्ट फ्री में वहाँ पर मिल जाएंगे। तो चलिए गाइस शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। तो चलिए शुरू करते हैं। और यह जो है पहला प्रश्न है, देखिए पहला प्रश्न है, रतौंधी जो है किस विटामिन की कमी से होता है? तो रतौंधी बीमारी जो होता है यह विटामिन ए की कमी से होता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, लाफिंग गैस का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो लाफिंग गैस का रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ कहते हैं इसे, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र जो है क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र जो है यह है C A S O four half H two O, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत जो है क्या है? तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत जो है यह आंवला है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, बेरी बेरी रोग जो है किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो बेरी बेरी रोग जो है विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, वसा में घुलनशील विटामिन जो है कौन है? तो वसा में घुलनशील विटामिन जो है ए, डी और के, यानी कि तीनों है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, जल में घुलनशील विटामिन जो है कौन है? तो जल में घुलनशील विटामिन जो है यह है बी और सी, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा, यानी कि दोनों हैं बी और सी। नेक्स्ट है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, विटामिन बी का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम है थायमीन, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, विटामिन ए का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम जो है यह है sodium bicarbonate, option number B यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, बिना बुझा चूना का रासायनिक सूत्र जो है क्या है? तो बिना बुझा चूना का रासायनिक सूत्र जो है यह है calcium oxide, option number D यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शुष्क बर्फ को क्या कहा जाता है? तो शुष्क बर्फ को जो है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा, यानी कि सी ओ टू कहा जाता है इसे।
नेक्स्ट है अश्रु गैस का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो अश्रु गैस का रासायनिक नाम है क्लोरोएसिटोफिनोन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है स्कर्वी नामक रोग जो है किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो स्कर्वी नामक रोग जो है यह विटामिन सी की कमी के कारण हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत जो है क्या है? तो विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत जो है यह सूर्य का प्रकाश है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम है बायोटिन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है जिप्सम का रासायनिक सूत्र जो है क्या होता है? तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four two H two O, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है नपुंसकता या बंधता जो है किस विटामिन के कमी के कारण हो जाता है? तो नपुंसकता या बंधकता जो है यह विटामिन ई की कमी के कारण होता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम जो है यह है bleaching powder, option number D यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो साधारण नमक को सोडियम क्लोराइड कहते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। एन ए सी एल कहते हैं, एन ए सी एल जो है यह साधारण नमक का सूत्र होता है जिसे बोलते हैं सोडियम क्लोराइड। नेक्स्ट है विटामिन के का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो विटामिन के का रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन, ठीक है, फिलोक्विनोन जो है यह विटामिन के का रासायनिक नाम है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मार्स गैस जो है किसे कहते हैं? तो मार्स गैस जो है यह मीथेन गैस को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। इसका फॉर्मूला हो जाता है सी एच फोर, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है भारी जल का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो भारी जल को जो है ड्यूटेरियम ऑक्साइड कहते हैं, यानी कि डी टू ओ कहता है, क्या कहते हैं? डी टू ओ कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारी जल का रासायनिक सूत्र जो है क्या है? तो भारी जल का रासायनिक सूत्र जो है यह अभी बताया मैंने आपको, डी टू ओ होता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मछलियों के यकृत के तेल में कौन से विटामिन की बहुलता होती है? तो मछलियों के यकृत के तेल में जो है विटामिन डी की जो है बहुलता होती है, यानी कि विटामिन डी जो है प्रचुर मात्रा में पाया जाता है मछलियों के यकृत के तेल में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? तो विटामिन सी को गर्म करेंगे तो क्या होगा, यह नष्ट हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग जो है क्या है? तो विटामिन डी की कमी से होने वाला जो रोग है यह है रिकेट्स, ठीक है, बच्चों में होता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विटामिन शब्द जो है किसने दिया है? तो विटामिन शब्द को दिया है फंक वैज्ञानिक ने, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। क्या है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है जिप्सम का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो जिप्सम का रासायनिक नाम है कैल्शियम सल्फेट, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है कोबाल्ट जो है किसमें पाया जाता है? तो कोबाल्ट जो है विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है रक्त को थक्का बनाने में सहायक है कौन सा विटामिन? तो रक्त को थक्का बनाने में जो है विटामिन के जो है सहायक होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विटामिन ए तथा बी के आविष्कारक जो है कौन है? तो विटामिन ए और बी के जो है आविष्कारक हैं मैकुलन, ठीक है, मैकुलन वैज्ञानिक जो है यह विटामिन ए और बी का आविष्कार किए थे, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है प्रोटीन जो है किन पदार्थों से बनी होती है? तो प्रोटीन जो है यह अमीनो अम्ल पदार्थों से मिलकर के बनी होती है, यानी कि 20 अमीनो अम्ल पदार्थ को मिला देंगे तो एक प्रोटीन का निर्माण हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है स्टार्च को माल्टोज में बदलने वाला एंजाइम जो है कौन है? तो स्टार्च को माल्टोज में बदलने वाला एंजाइम जो है एमाइलेज एंजाइम है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट का उपापचय जो है किसके द्वारा होता है? तो मानव शरीर में जो है कार्बोहाइड्रेट का उपापचय जो है यह इंसुलिन के द्वारा होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है वायरस के द्वारा होने वाला रोग जो है कौन सा है? तो वायरस के द्वारा होने वाला रोग जो है इन्फ्लुएंजा है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है अंतरिक्ष विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो अंतरिक्ष विभाग की स्थापना जो है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला जो है कौन है? तो अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला जो है यह है वेलेंटीना तेरेस्कोवा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सोडियम का प्रतीक जो है क्या है? तो सोडियम को जो है Na से दर्शाते हैं, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। सोडियम का प्रतीक क्या है? Na है। नेक्स्ट है सोना, चांदी, कॉपर और लोहा में सबसे अधिक तन्य जो है कौन है? तो सोना सबसे जो है तन्य है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। सोना, चांदी, कॉपर और लोहा में जो है सबसे अधिक तन्य जो है कौन है? सोना है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है 18 कैरेट में कितना परसेंट जो है शुद्ध सोना पाया जाता है? तो 18 कैरेट में जो है 75 परसेंट जो है शुद्ध सोना पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है डायनामाइट में मुख्य रूप से होता है क्या? तो डायनामाइट में जो है मुख्य रूप से नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सिंदूर यानी कि भखरा किसे कहा जाता है? तो सिंदूर जो है जो भखरा होता है यह कहा जाता है एच जी एस को, ठीक है, एच जी एस होता है यह, क्या इसका सूत्र है? एच जी एस होता है, ठीक है। मरकरी सल्फेट कहते हैं सिंदूर को, क्या कहते हैं इसे? मरकरी सल्फेट कहा जाता है, ठीक है। इसका रासायनिक नाम हो जाएगा क्या? मरकरी सल्फेट, एच जी एस, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है एफ ए जो है रासायनिक प्रतीक है किसका? तो एफ ए का रासायनिक प्रतीक जो है किसका है? लोहे का, यानी कि आयरन कहते हैं। एफ ए को क्या कहते हैं? आयरन, या जो है लोहे का रासायनिक प्रतीक है।
ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली प्रथम भारतीय महिला जो है कौन थी? तो अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली प्रथम भारतीय महिला जो है कल्पना चावला थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, चंद्रतल पर मनुष्य को उतारने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान जो है कौन है? तो चंद्रतल पर मनुष्य को उतारने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान जो है अपोलो 11 है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, विदेशी भूमि से छोड़ा गया भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह जो है कौन है? तो विदेशी भूमि से छोड़ा गया भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह जो है यह है आर्यभट्ट। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ऑटोमोबाइल बैटरी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? तो ऑटोमोबाइल बैटरी में जो है यह H two S O four अम्ल प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ऑयल ऑफ विट्रियोल जो है किसे कहा जाता है? तो ऑयल ऑफ विट्रियोल जो है यह एच टू एस ओ फोर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, चांदी का रासायनिक नाम जो है क्या है? चांदी का रासायनिक प्रतीक जो है यह है ए जी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, सल्फर के अणु का सही सूत्र जो है क्या है? तो सल्फर के अणु का सही सूत्र होता है एस एट, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, C two H S O H का सूत्र जो है किसका है? तो C two H S O H जो है यह सूत्र है एथाइल अल्कोहल का, ठीक है, एथाइल अल्कोहल का जो है यह सूत्र है C two H S O H, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन जो है बाजार में किस नाम से पाया जाता है? तो डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन जो है यह फ्रियॉन के नाम से बाजार में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम है पारद यानी कि पारा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु जो है कौन है? तो सबसे भारी धातु जो है यूरेनियम है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, पीतल तांबा जर्मन सिल्वर में कौन सब में पाया जाता है? तो पीतल तांबा जर्मन सिल्वर में जो है सब में पाया जाने वाला तत्व जो है यह कौन है? तांबा है, ठीक है, कौन है? तांबा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, जस्ता चढ़ाने की प्रक्रिया में लौह चादर जो है किससे लेपित किया जाता है? तो जस्ता चढ़ाने की प्रक्रिया में जो है लौह चादर जो है यह जस्ता से लेपित किया जाता है, जिसे कहते हैं गैल्वनाइजेशन। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। गैल्वनाइजेशन प्रक्रिया से यह होता है। नेक्स्ट है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है कहाँ स्थित है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है यह त्रिवेंद्रम में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मंगल ग्रह पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान जो है कौन है? तो मंगल ग्रह पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान जो है यह पाथ फाइंडर था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शुद्ध कार्बन का सबसे ठोस रूप जो है कौन सा है? तो शुद्ध कार्बन का सबसे ठोस रूप जो है यह हीरा है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से सबसे कठोरतम पदार्थ जो है कौन है? तो सबसे कठोरतम पदार्थ जो है यह हीरा है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है, सोडियम का परमाणु संख्या जो है कितना होता है? तो सोडियम का परमाणु संख्या होता है ग्यारह, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, अमलगमन में रहता है कौन? तो अमलगमन में जो है एच जी यानी कि मरकरी रहता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, अधिकतम तन्यता वाला धातु जो है कौन है? तो अधिकतम तन्यता वाला धातु जो है यह है सोना, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस धातु का तार आसानी से खींचा जा सकता है? तो तांबा धातु का तार जो है आसानी से खींचा जा सकता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन तार जो है खींचने योग्य सबसे नमनीय धातु है? तो खींचने योग्य सबसे नमनीय धातु जो है यह है सोना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा तन्य जो है सोना ही होता है। नेक्स्ट है, जल में सबसे कम घुलनशील गैस जो है कौन है? तो जल में सबसे कम घुलनशील जो है गैस होता है यह एन टू यानी कि नाइट्रोजन, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, सी ए सी ओ थ्री में कार्बन का परसेंटेज जो है कितना होता है? तो सी ए सी ओ थ्री में जो है कार्बन का परसेंटेज जो है यह बारह होता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, हेलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता जो है कौन है? तो हेलोजनों में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता जो है यह है फ्लोरीन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, अम्ल वर्षा मुख्यतः किस गैस के कारण होती है? तो अम्ल वर्षा जो है यह एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मीथेन का रासायनिक सूत्र जो है क्या होगा? तो मीथेन का रासायनिक सूत्र होगा C H four, option number B यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो सोडा वाटर बनाने के लिए जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है प्रयुक्त की जाती है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण जो है किया था किसने? तो तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण जो है न्यूजीलैंड ने किया था, ऑप्शन नंबर न्यूलैंड वैज्ञानिक जो थे इन्होंने ही तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किया था, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावित यूनिट जो है क्या है? तो रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावित यूनिट जो है यह है अणु, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, एक परमाणु द्रव्यमान को व्यक्त किया जाता है किस चीज़ में? तो एक परमाणु द्रव्यमान को जो है ए एम यू में व्यक्त किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण विद्यमान होते हैं वह कौन है? तो वह सबसे छोटा कण जो है वह कौन है जिसमें उस तत्व के सभी गुण विद्यमान होंगे? तो वह है परमाणु, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में जल की मात्रा जो है कितनी होती है? तो मानव शरीर में जल की मात्रा जो है यह अस्सी परसेंट होती है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मनुष्य का सामान्य तापक्रम लगभग जो है कितना होता है?
तो मनुष्य का सामान्य तापक्रम जो है लगभग 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में आहार यानी कि भोजन जो है मुख्यतः कहाँ पचता है? तो मानव शरीर में जो है आहार या मुख्यतः जो है छोटी आंत में जो है यह आहार पचता है, यानी कि जो हम लोग भोजन करते हैं यह कहाँ पचता है? छोटी आंत में पचता है। नेक्स्ट है, मनुष्य लोहा जो है किससे प्राप्त करता है? तो मनुष्य जो है लोहा प्राप्त करता है पालक से, ठीक है, पालक खाने से जो है यह लोहा प्राप्त होता है हम लोग को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व जो है कौन सा है? तो मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व जो है यह है कार्बन। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुख से पाचन होता है? तो कार्बोहाइड्रेट का जो है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन जो है सर्वप्रथम जो है मुख से ही हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? तो भोजन का पाचन जो है यह मुख से ही प्रारंभ हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शरीर का सबसे बड़ी हड्डी जो है कौन सी है? तो शरीर की सबसे बड़ी हड्डी जो है यह फीमर है, जांघ की हड्डी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग जो है कौन सा है? तो मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग जो है यह कौन है? यकृत है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मानव मस्तिष्क जो है कितने ग्राम का होता है? तो मानव मस्तिष्क जो है 1350 ग्राम का होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग जो है क्या कहलाता है? तो मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग जो है यह प्रमस्तिष्क कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शरीर में सबसे बड़ी कोशिका जो है कौन सी कोशिका है? तो शरीर में सबसे बड़ी कोशिका जो है यह तंत्रिका तंत्र की कोशिका है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि जो है कौन सी है? तो शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि जो है कौन है? पिट्यूटरी ग्रंथि है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? तो शरीर में मास्टर ग्रंथि जो है यह पिट्यूटरी ग्रंथि को कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, आप मानव शरीर में उपरोस्थि को कहाँ पाएंगे? यानी कि उपरोस्थि जो है मानव शरीर में कहाँ पाया जाता है? तो उपरोस्थि जो है यह जांघ में पाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, हम एक मिनट में कितनी बार सांस लेते हैं? तो हम एक मिनट में जो है 16 से 18 बार जो है 16 से 18 बार सांस लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, टीबिया नामक हड्डी जो है पाई जाती है कहाँ पर? तो टीबिया नामक हड्डी जो है यह टांग में पाई जाती है। टो से टीबिया, टो से टांग, याद रखिएगा, याद हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है वह कौन है? तो यकृत से जो है पित्त उत्पन्न होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ऑप्थेल्मिक संबंधित है किस चीज़ से? तो ऑप्थेल्मिक संबंधित है आंख से, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तत्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? तो मानव शरीर में तत्कालिक ऊर्जा का स्रोत जो है यह कार्बोहाइड्रेट है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मानव रक्त का पीएच मान जो है कितना होता है? तो मानव रक्त का जो है, मानव ब्लड का पीएच मान जो है 7.4 होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है, मनुष्य के हृदय में सामान्य स्पंदन गति प्रति मिनट जो है कितना होता है? तो मनुष्य के हृदय में सामान्य स्पंदन गति प्रति मिनट जो है यह बहत्तर होता है, बहत्तर प्रति मिनट होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है, सर्वदाता रक्त रुधिर जो है वर्ग कौन है? यानी कि यूनिवर्सल डोनर, यूनिवर्सल डोनर जो है यह कौन है? तो डोनर से हो जाएगा डो, ठीक है, डोनर ओ होता है लास्ट में, तो डोनर से ओ हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, याद करने में आसानी हो जाएगा। सर्वदाता जो है कौन है? ओ है। सर्वग्राही रक्त समूह जो है कौन होता है? तो सर्वग्राही जो है यह हो जाएगा ए बी, ठीक है, कौन हो जाएगा? सर्वग्राही ए बी, डोनर मतलब ओ। नेक्स्ट है, एक ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति खून दे सकता है किस किस को? तो एक ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति जो है खून दे सकता है केवल ए बी को, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ओ रक्त समूह वाले आदमी का रक्त जो है किसे दिया जा सकता है? तो ओ रक्त समूह वाले आदमी का रक्त जो है यह यह दिया सकता है सभी को, यानी कि ए को भी दे सकते हैं, बी को भी दे सकते हैं और ए बी को भी दे सकते हैं, यानी कि सभी को दे सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में रक्तचाप जो है निम्नलिखित के द्वारा जो है नियंत्रित होता है। तो मानव शरीर में रक्तचाप को नियंत्रित करता है एड्रिनल ग्लैंड, ठीक है, एड्रिनल ग्लैंड जो है यह रक्तचाप को जो है नियंत्रित करता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है, इंसुलिन की कमी से क्या रोग हो जाता है? इंसुलिन की कमी के कारण जो है कौन सा रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी से जो है यह डायबिटीज़ रोग हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में क्रोमोसोम यानी कि गुणसूत्रों की संख्या जो है कितनी होती है? तो मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या जो है यह छियालीस होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हट जाएगा। छियालीस होता है गुणसूत्रों की संख्या, यानी कि तेईस जोड़ा होता पाया जाता है। पेयर में बोलेगा तो कितना? तेईस जोड़ा, और ऐसे बोलेगा तो कितना? छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, मानव मूत्र का पीएच मान जो है कितना होता है? तो मानव मूत्र का पीएच मान जो है छः होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है कौन है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है स्टेपीज जो है कान की हड्डी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर का सामान्य तापक्रम जो है कितना होता है? तो मानव शरीर का सामान्य तापक्रम जो है सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, इंसुलिन जो है स्रावित होती है कहाँ से? तो इंसुलिन जो है स्रावित होती है पेनक्रियाज यानी कि अग्नाशय ग्रंथि से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, लाल रक्त कण का निर्माण होता है कहाँ पर? तो लाल रक्त कण का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, एक वयस्क मनुष्य के रक्त की औसत मात्रा जो है कितनी होती है? तो एक वयस्क मनुष्य के रक्त की औसत मात्रा जो है यह पाँच से छः लीटर होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, लाल रक्त का आकार जो है कैसा होता है? तो लाल रक्त का आकार जो है गोलाकार होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप जो है कितना होता है? तो मनुष्य का सामान्य रक्तचाप जो है 120 बाई अस्सी होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन जो है उपयोग में आता है? तो रक्त को जमाने के लिए जो है फाइब्रिनोजेन जो प्रोटीन है यह उपयोग में आता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य जो है क्या है? तो शरीर में जो है हीमोग्लोबिन है इसका कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना, ठीक है। क्या होता है कार्य हीमोग्लोबिन का? ऑक्सीजन का परिवहन करना, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू।